नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल में। दोस्तों, इस वक्त की सबसे बड़ी खबर सामने निकल करके आ रही है। जी हां, आपको बता दें कि बीसीसीआई की छुट्टी पड़ी है, टीम इंडिया पर भारी, दो खिलाड़ी निकल गए हैं कोरोना वायरस से पॉजिटिव। दोस्तों, भारत और इंग्लैंड सीरीज पर कोरोना का साया मंडराने लगा है। इंग्लैंड दौरे पर गई टीम इंडिया के दो खिलाड़ियों का कोरोना टेस्ट पॉजिटिव पाया गया है। हालांकि एक खिलाड़ी की रिपोर्ट नेगेटिव आ चुकी है, जबकि दूसरा अभी भी आइसोलेशन में है। रिपोर्ट्स के अनुसार आइसोलेशन में रह रहे खिलाड़ी में कोरोना के कोई लक्षण नहीं है। भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड ने अब तक दोनों खिलाड़ियों के नाम का खुलासा नहीं किया है। वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल के बाद बीसीसीआई ने टीम इंडिया के खिलाड़ी और स्टाफ को 20 दिनों की छुट्टी दी थी। इस दौरान खिलाड़ियों को इंग्लैंड में कहीं भी जाने की छूट थी और कुछ खिलाड़ी यूरो कप और विंबलडन का मैच भी देखने गए थे। बताया जा रहा है कि पॉजिटिव पाए गए दोनों खिलाड़ी कुछ दिन पहले भीड़-भाड़ वाले इलाकों में देखे गए थे। बता दें कि टीम इंडिया दोस्तों सभी खिलाड़ियों को कोरोना वैक्सीन का दूसरा डोज इंग्लैंड में ही कुछ दिन पहले लगवा चुकी है। रिपोर्ट के अनुसार पॉजिटिव पाए गए दोनों ही खिलाड़ियों को ठंड लगने, खांसी जैसे हल्के लक्षण हुए थे। पॉजिटिव आने के बाद एक खिलाड़ी दूसरे टेस्ट में नेगेटिव पाया गया, जबकि दूसरे खिलाड़ी का टेस्ट 18 जुलाई को किया जाएगा। सूत्रों के मुताबिक नेगेटिव रिपोर्ट आने जल्द ही वो खिलाड़ी भी बाकी टीम के कैंप के साथ शामिल हो जाएगा। फिलहाल ये खिलाड़ी इंग्लैंड में अपने रिश्तेदार के यहाँ पर क्वारंटाइन है। इस खिलाड़ी के संपर्क में आए दूसरे खिलाड़ियों और स्पोर्ट स्टाफ के सदस्यों को भी तीन दिन के लिए आइसोलेशन में भेजा गया था, जिसकी मियाद खत्म हो गई है। भारत को 4 अगस्त से इंग्लैंड के खिलाफ पांच टेस्ट मैचों की सीरीज खेलनी है। इससे पहले डरहम में टीम इंडिया काउंटी चैंपियनशिप 11 के खिलाफ 20 जुलाई से तीन दिवसीय अभ्यास मैच भी खेलने वाली है। आपको बता दें कि कुछ दिनों पहले ही इंग्लैंड के तीन खिलाड़ियों समेत सात सदस्य कोरोना वायरस से पॉजिटिव पाए गए थे। इसके बाद इंग्लैंड और वेल्स क्रिकेट बोर्ड को आनन फानन में पाकिस्तान के खिलाफ 18 सदस्यीय नई टीम का ऐलान करना पड़ा था। इसमें नौ खिलाड़ी ऐसे थे जो कि पहली बार टीम का हिस्सा थे, लेकिन बावजूद इसके इन्होंने पाकिस्तान को हराया। लेकिन कुल मिलाकर के देखने को मिल रहा है दोस्तों कि टीम इंडिया की जो इंग्लैंड के साथ सीरीज होने वाली है, इस पर भी ग्रहण मंडराने लग गया है। हालांकि बीसीसीआई ने अभी तक साफ नहीं किया कि वो कौन से दो खिलाड़ी थे जो कि कोरोना वायरस से पॉजिटिव पाए गए थे, जिनमें से एक की रिपोर्ट अब नेगेटिव भी आ चुकी है। उम्मीद करते हैं दूसरे खिलाड़ी का जब 18 तारीख को एक बार फिर से टेस्ट होगा तो वो भी नेगेटिव पाया जाएगा। तो यही था वीडियो में। वीडियो को लाइक करना, इसे शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।